नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। हर व्यक्ति के लिए सबसे अहम होता है, सबसे महत्वपूर्ण होता है उसका रोजगार, क्योंकि रोजगार से ही आपका जीवन चलता है, रोजगार से ही आपका, आपके परिवार का भरण पोषण होता है। और जहां से रोजगार आता है, जहां से रोजगार की व्यवस्था होती है, वो जगह होता है आपका ऑफिस, आपका कार्यालय। ऐसा क्या करें कि ऑफिस हमेशा हमारे लिए भाग्यवान बना रहे? ऐसा क्या करें कि ऑफिस से हमारी किस्मत जुड़ जाए और ऑफिस हमारे लिए भाग्यशाली हो जाए? आज चाल चक्र में बात करेंगे कि कैसे आप अपने ऑफिस को अपने लिए भाग्यवान बना सकते हैं। चाल चक्र में और क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि आप अपने ऑफिस को अपने लिए भाग्यवान कैसे बना सकते हैं। बात करेंगे कि अपने ऑफिस में आप किस रंग का प्रयोग करें तो आपको फायदा होगा, और ऑफिस को ऐसे बनाएं जिससे हमारे सारे सपने हमारे ऑफिस से पूरे हो जाएं, कैसे, आज इस विषय पर बात करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि मेष राशि वाले ऐसा क्या करें कि उनका ऑफिस उनके लिए भाग्यशाली हो जाए, उनका ऑफिस उनके लिए Lucky हो जाए। क्या करेंगे? देखिए, मेष राशि वालों का जो ऑफिस है ये वायु तत्व से नियंत्रित होता है, इसलिए आपके ऑफिस को हवादार होना चाहिए, वेंटिलेशन होना चाहिए, ऑफिस में हवा बढ़िया आनी चाहिए। ऑफिस में हल्के नीले रंग का प्रयोग जरूर करें, लाइट ब्लू कलर का प्रयोग करेंगे तो आपको फायदा होगा। और साथ ही साथ अपने ऑफिस में कांच के पात्र में जल भर करके रखें, कांच के गिलास में या कांच की कटोरी में आप परमानेंटली पानी भर के रखें। एक दिन बाद पुराने पानी को फेंक दें, दूसरे दिन नया पानी भर के रखें। अगर आप ऐसा नियमित रूप से करें तो आपका ऑफिस आपके लिए फायदेमंद होगा, आपके लिए किस्मत के रास्ते खोल देगा। वृष राशि की बात करें, आपका ऑफिस पृथ्वी तत्व से नियंत्रित होता है। आपका जो ऑफिस है ये अर्थियल एलिमेंट से, पृथ्वी तत्व से नियंत्रित होता है, इसलिए ऑफिस की दीवारों पर ढेर सारा सामान ना लगाएं। ऑफिस की दीवारें पे कम सामान लगाएं, कम सीनरी लगाएं। ऐसा नहीं कि ऑफिस की दीवारों पर खूब सारे चित्र लगा रखे हैं, ऐसा मत करें। इसमें हल्के हरे रंग का प्रयोग जरूर करें, आपको फायदा होगा। अपने ऑफिस में लाइट ग्रीन कलर का प्रयोग आपके लिए फायदेमंद होगा।
और अपने ऑफिस में अगर आप पौधे रखते हैं, बहुत सारे पौधे आजकल लोग इंटीरियर में घर के अंदर भी रखते हैं, ऐसा ही कोई पौधा अगर आप अपने ऑफिस में रखते हैं तो इसके परिणाम आपके लिए शुभ होंगे, इसके परिणाम आपके लिए बेहतर होंगे, आपका ऑफिस आपके लिए भाग्यशाली बना रहेगा। मिथुन राशि की बात करें, जेमिनाई की, आपका ऑफिस अग्नि तत्व से नियंत्रित होता है, फायर एलिमेंट से, इसलिए ऑफिस में जितनी ज्यादा रोशनी होगी आपके लिए उतना ही ज्यादा अच्छा होगा। The more there will be light the more it will be favourable. जितनी ज्यादा लाइट होगी ऑफिस में, जितना ज्यादा प्रकाश होगा, उतना ही ज्यादा फायदेमंद होगा। इसमें लाल रंग के शेड का प्रयोग जरूर करेंगे। अपने ऑफिस में लाल रंग के पर्दे लगवा लें या एक दीवार लाल रंग की बना लें, यानी रेड कलर के शेड का अगर प्रयोग किया जाए तो इससे काफी फायदा होगा। अपने ऑफिस में पूजा के स्थान पर ज्योति या धूप प्रज्वलित करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अपने ऑफिस में पूजा के स्थान पर आप नियमित रूप से ज्योति जलाएं, भगवान की मूर्ति रखें, वहां दीपक जलाएं या धूप बत्ती अपने ऑफिस में जलाएं तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। कर्क राशि, आपका ऑफिस जल और पृथ्वी तत्व दोनों से नियंत्रित होता है, जल तत्व से भी और पृथ्वी तत्व से भी। अतः ऑफिस को हमेशा साफ सुथरा रखिए। आपका ऑफिस जितना नीट एंड क्लीन होगा, जितना साफ सुथरा होगा, उतना ही ज्यादा अच्छा होगा। इसमें बैगनी या गुलाबी शेड का इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें पर्पल या पिंक शेड का अगर आप इस्तेमाल करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अपने ऑफिस में संगीत वाली चीजें रखें, कोई गाना हल्का सा बजता रहे, कोई मधुर म्यूजिक बजता रहे, नहीं तो ऑफिस के डोर पर छोटी-छोटी घंटियां लगाएं ताकि जब कोई आए जाए तो घंटियों की हल्की सी आवाज ऑफिस में गूंजती रहे। ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। ये आपके ऑफिस को आपकी किस्मत के साथ जोड़ देगा। सिंह राशि, आपका ऑफिस वायु तत्व का ऑफिस है, एयर एलिमेंट का ऑफिस है। ऑफिस में खिड़कियां और हवा का आवागमन ठीक होना चाहिए, वेंटिलेशन अच्छा होना चाहिए कि ऑफिस में पर्याप्त हवा, नेचुरल हवा आ रही है और खिड़कियां वगैरह ठीक से बनी हुई हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। ऑफिस में सफेद और नीले रंग का मिश्रित प्रयोग अगर आप करें, व्हाइट और ब्लू कलर का अगर आप मिक्स इस्तेमाल करें तो ये आपके लिए काफी उत्तम होगा, काफी बेहतर होगा।
अपने ऑफिस में आकाश या बादल के चित्रों का प्रयोग करें। एक दीवार पर आकाश का, स्काई का चित्र लगा दें या बादल का यानी क्लाउड का चित्र अगर आप लगा दें तो आपके लिए बहुत ही सुंदर होगा। इससे आपके ऑफिस का जो किस्मत वाला पार्ट है वो आपके साथ जुड़ेगा और ऑफिस आपका ज्यादा भाग्यवान हो पाएगा। कन्या राशि की बात करें, आपका ऑफिस जल तत्व से नियंत्रित होता है। इस ऑफिस के साथ अगर अटैच टॉयलेट हो तो बहुत ही अच्छा होगा। जल तत्व का ऑफिस है, अगर साथ में अटैच टॉयलेट होगा तो बहुत अच्छा होगा। इसमें सफेद और क्रीम रंग का प्रयोग आप जरूर करिएगा। व्हाइट और क्रीम कलर का अगर आप प्रयोग करें तो आपको लाभ होगा। और अपने ऑफिस में बहते हुए पानी की बड़ी सी तस्वीर लगाइए, इससे भी आपको फायदा होगा, मनी का फ्लो बढ़ेगा, पैसे आएंगे और ऑफिस की स्थिति बहुत अच्छी बनी रहेगी। तुला राशि की बात करें तो आपको बता दूं कि आपका ऑफिस अग्नि तत्व और वायु तत्व दोनों का मिक्सचर है, दोनों का मिक्स ऑफिस है। ऑफिस में बिजली के उपकरण, जो आप बिजली की चीजें लगवाते हैं, पंखा है, एसी है, रेफ्रिजरेटर है, फ्यूज है, ये सब चीजें हमेशा अच्छी तरह से देखभाल कर लगवाइए, क्योंकि तुला राशि वालों के ऑफिस में अक्सर शॉर्ट सर्किट की संभावनाएं रहती हैं। इसमें लाल और सफेद रंग का अपने ऑफिस में मिश्रित प्रयोग करिए, बहुत ही अच्छा रहेगा। और ऑफिस में सूर्य, तांबे का बना हुआ सूर्य या तो ऑफिस के मेन डोर पर लगाइए या तो जहां आप बैठते हैं अपने ठीक पीछे तांबे का बना हुआ बड़ा सा सूर्य लगाइए, इससे आपको काफी फायदा होगा। वृश्चिक राशि, आपका ऑफिस पृथ्वी तत्व का ऑफिस है, अर्थियल एलिमेंट का ऑफिस है। देखिए, अपने चैम्बर में, अपने ऑफिस में बहुत सारी कुर्सियां मत रखिएगा, खासतौर से अपने चैम्बर में आप बहुत सारी कुर्सियां ना रखें। और अपने ऑफिस में पीले या हरे रंग के शेड्स का अगर आप प्रयोग करें तो आपके लिए बहुत सुंदर होगा। अपने ऑफिस में गणेश जी की प्रतिमा जरूर रखें। गणेश जी की एक मूर्ति जो आपको आशीर्वाद दे रही हो, अपने टेबल के राइट साइड में, अपने टेबल के दाहिनी तरफ अगर आप गणेश जी की एक मूर्ति अपनी तरफ करके रखते हैं जिसमें गणेश जी आपको आशीर्वाद दे रहे हों तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
धनु राशि, आपका ऑफिस वायु और अग्नि से प्रभावित है। ऑफिस में हमेशा शांत भाव से रहिए, गुस्सा मत करिए और अपने काम पर ध्यान दीजिए तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अपने ऑफिस में लाल रंग के या इसके शेड्स का अगर आप प्रयोग करते हैं तो आपको फायदा जरूर होगा। और ऑफिस को हमेशा सुगंधित बनाए रखिए, ऑफिस में हमेशा खुशबू आती रहे, सुगंधित ऑफिस रहे तो आपके लिए बहुत सुंदर होगा। मकर राशि, आपका ऑफिस पृथ्वी तत्व से और थोड़ा सा जल तत्व से नियंत्रित होता है। ऑफिस में अपने बैठ करके नशा वशा मत करिएगा कि ऑफिस में बैठ के वहीं अल्कोहल ले रहे हैं, वहीं शराब पी रहे हैं, ये सब मत करिए। ऑफिस को अच्छा बनाइए और ऑफिस में हल्के नीले रंग का प्रयोग जरूर करिए। ऑफिस में शिव जी की मूर्ति या चित्र आपको लगाना चाहिए जो आपके दाहिनी तरफ लगाइए, जहां से भगवान शिव आपको आशीर्वाद दे रहे हों तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। कुंभ राशि, आपका ऑफिस आकाश तत्व से नियंत्रित होता है। ऑफिस में अगर आप नियमित रूप से पूजा उपासना करें, काम शुरू करने के पहले दो मिनट भगवान की पूजा करें और काम समाप्त करने के बाद दो मिनट भगवान की पूजा करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और अपने ऑफिस में सफेद या पीले रंग का प्रयोग जरूर करें। साथ ही साथ अपने ऑफिस में नियमित रूप से सुगंधित धूप बत्ती भी आपको जलानी चाहिए ताकि हल्की खुशबू आती रहे। सुबह शाम दोनों समय ऑफिस में पाँच पाँच मिनट पूजा भी करिए। ऐसा करने से आपका ऑफिस आपके भाग्य के साथ जुड़ जाएगा और आपकी किस्मत को बेहतर बना देगा। मीन राशि की बात करें, मीन राशि का ऑफिस आकाश तत्व और पृथ्वी तत्व का मिला जुला ऑफिस है। क्या करेंगे? ऑफिस में हमेशा साफ सफाई रखें, गंदगी ना फैलाएं किसी भी लिहाज से। और अपने ऑफिस में चॉकलेट और व्हाइट, चॉकलेट कलर का और व्हाइट सफेद रंग का प्रयोग अगर आप करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और अपने ऑफिस में एक छोटा सा कलश रख लें आप, मटका मिट्टी का हो या पीतल का हो, सोने चांदी का हो, और उसके ऊपर एक छोटा सा नारियल अगर आप रखें, स्थापित करें अपने ऑफिस में तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। एक महीने बाद पुराने नारियल को जल में प्रवाहित कर दें और नया नारियल ला करके कलश के ऊपर रख दें। ऐसा करना आपके लिए विशेष फायदेमंद होगा, विशेष लाभकारी होगा।